Hello friends welcome to my channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जो अभी जिसमें कि सरकार ने मुहर लगाई है, जो कि सभी पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब जितने भी केंद्रीय कर्मचारी और सरकारी कर्मचारी हैं, उनको जो है, जो मार्च महीने की जो सैलरी है वो बढ़ी हुई मिलेगी और किस कारण से बढ़ेगी, कौन-कौन से अलाउंस में बढ़ोतरी हुई है, इसके बारे में हम बात करेंगे। और बेसिकली जो भी ये बढ़ोतरी हुई है वो जनवरी से लागू होनी है, तो हम इसके बारे में सब डिटेल में बात करेंगे कि सभी पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स और सभी सरकारी कर्मचारियों के लिए जो एक अच्छी न्यूज़ है और एक क्यों इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया गया, उसके पीछे क्या-क्या कारण थे, उन सब के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इन इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, एनजेसीए की जो अभी लेटेस्ट मीटिंग हुई थी, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, वो बेसिकली मीटिंग थी मिनिमम सैलरी फिटमेंट फैक्टर और जितने भी पेंडिंग डिमांड्स हैं उनको लेके। और मीटिंग के बाद से ये रिज़ल्ट आया था, ये कहा गया था, जो मेन इम्पोर्टेंट था कि जो केंद्रीय कर्मचारी पेंशनर्स हैं, इसमें फैमिली पेंशनर्स, इन लोगों की सैलरी सरकार जो है बढ़ाने की सोच रही है और वो जो है मार्च से जो है उनकी सैलरी बढ़ सकती है। तो अल्टीमेटली जो है उसके अलावा मिनिमम सैलरी और फिटमेंट फैक्टर पर भी बात की गई थी, जिसमें कि ये अपडेट था कि मिनिमम सैलरी और फिटमेंट फैक्टर पे अभी भी विचार किया जा रहा है, लेकिन इसके ऊपर कोई भी अभी लेटेस्ट अपडेट नहीं है कि मिनिमम सैलरी अगर अठारह हज़ार है तो उसको कितना बढ़ाना है। लेकिन अभी जो है, जो एग्जिस्टिंग DA था जो कि नौ परसेंट था, गवर्नमेंट ने उसे बढ़ा के जो है बारह परसेंट कर दिया है। तो इसका मतलब ये है कि अब जो है जो भी सैलरी मिलेगी उसमें जो है DA बारह परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट होगा। और दूसरी चीज़ ये है कि ये जो बढ़ी हुई सैलरी है ये मिलेगी आपको जो है जनवरी से, तो अल्टीमेटली जो भी जनवरी और फरवरी का है वो भी आपको जो है एक तरह से एरियर के रूप में मिलेगा। तो अभी जो मिनिमम सैलरी और फिटमेंट फैक्टर है उसके ऊपर स्टिल अभी आ, कोई ऑफिशियल ऑर्डर नहीं आया, ना उसके ऊपर कभी ये आया कि अभी इसके ऊपर क्या काम चल रहा है। बस लेटेस्ट ये था कि एनजेसीए की मीटिंग हुई थी, बट उसके अलावा जो ये सैलरी अपडेट है वो अब जो है घोषित किया गया है कि अब जो है सैलरी जो है बढ़ के मिलेगी और DA जो है नौ से बारह परसेंट कर दिया गया है। तो दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.